नमस्कार किसान भैया, स्वागत है बिकम Farming यूट्यूब चैनल में। किसान भैया, जो आप वीडियो देख रहे हैं, इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे एक ganna kism जो कि पिछले समय में कुछ दिनों पहले जो कि आई थी, जिस किस्म का नाम था सी ओ एस सत्रह दो सौ इकतीस। किसान भाइयों, इस किस्म के बारे में आप अच्छी तरह से जानते होंगे, वीडियो में आप उसी किस्म को ही देख रहे हैं। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि ये जो किस्म है अभी तक की कैसी परफॉर्मेंस दे रही है, ये किस्म जो है आगे चल के कैसा रिस्पांस देगी और ये किस्म अभी तक क्या इसकी पहचान है, कैसे आप इसकी पहचान कर सकते हैं और क्या अभी तक इसका रिजल्ट जो है देखने को मिल रहा है, ये किस्म आगे चल के कामयाब होगी या नहीं होगी, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे। अगर किसान भाइयों चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी दबा लीजिए। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, तो बात करते हैं इस ganna kism की। ये ganna kism है सत्रह दो सौ इकतीस, सी ओ एस सत्रह दो सौ इकतीस। अगर इस किस्म की बात की जाए तो किसान भाइयों बहुत ही शानदार और अच्छी किस्म अभी तक इसका जो रिजल्ट, जो रिस्पांस जो देखने को मिल रहा है बहुत ही अच्छा है। इसकी अगर पहचान की बात की जाए किसान भाइयों तो इसका जो आप अगौड़ा देख रहे हैं, पत्तियां देख रहे हैं, आपको काफ़ी चौड़ी जो देखने को मिल रही हैं। वहीं अभी ये किस्म जो है नीचे से आप देख रहे हैं तो चार से पांच पोरियां इस घर बन चुकी हैं और इसकी आंख जो देख रहे हैं, ये आपको इसकी आंख जो है तिकोने आकार की देखने को मिलती है। और इस किस्म की बात की जाए तो ये किस्म जो है अर्ली किस्म में आती है और ये जो चार मार्च दो हज़ार तेईस को शाहजहाँपुर में शोध परिषद में जो किसान मेला लगा था, वहाँ पे इस किस्म का वितरण हुआ था। बहुत कम लोगों को ये किस्म मिली थी और आने वाले समय में हमारे किसान भाइयों के पास ये किस्म पहुँच जाएगी। और इसका बीज कैसे मिलेगा, कहाँ से मिलेगा, वो आपको अगली वीडियो में जानकारी देंगे। तो परफॉर्मेंस की बात की जाए तो बहुत ही अच्छा इसकी परफॉर्मेंस है। और इसके अगर पहचान की बात की जाए तो हमने बताया कि इसकी जो आंख है वो आपको तिकोने आकार की देखने को, त्रिभुज आकार की देखने को मिलती है। गन्ना अंदर से काफ़ी ठोस है और इसकी जो मोटाई है वो मध्यम आपको देखने को मिलती है। रंग जो हरा और गुलाबी हल्का आपको पत्ती उतारने पे देखने को मिलता है। और आपको इसमें जैसे जो पत्ती है पीला और काला रंग भी इसमें आपको देखने को मिलता है। और किसान भैया इसकी जो पोरी है, निचला सिरा पतला होता है, ऊपर का सिरा मोटा होता है। इसकी पोरी जो है लंबी होती है और पत्तियां जो हैं इसकी काफ़ी चौड़ी होती हैं। पोरी आप देख रहे होंगे कि इसकी लंबी है और इसका जो निचला सिरा है वो आपको देखने को थोड़ा पतला देखने को मिलता है और ऊपर का सिरा मोटा देखने को मिलता है। और इसकी पत्तियां काफ़ी चौड़ी देखने को मिलती है। बाहर से ये काफ़ी मुलायम है और चौरासी टन प्रति हेक्टेयर इसका जो उत्पादन की बात की जाती है। नौ महीने में ये फसल जो है पक कर तैयार हो जाती है। और इस फसल की भी बुआई जो है मार्च में की गई, आपके सामने है।
इसका जो रिजल्ट अभी तक बहुत ही अच्छा देखने को मिल रहा है। पहचान की हमने आपको बात बता दी कि इसकी आंख से पहचान की जाती त्रिभुज आकार की होती है, अंदर से गन्ना काफ़ी ठोस होता है, मध्यम मोटाई वाला गन्ना है और इसका रंग जो है हरा और गुलाबी देखने को मिलता है। पत्ती उतार दी जाती है तो इसका जो पीला और काला रंग भी देखने को मिलता है और इसकी पोरी लंबी होती है, निचला सिरा पतला, ऊपर का सिरा मोटा होता है, पत्तियाँ काफ़ी चौड़ी होती हैं। तो ये आपके सामने है। तो उम्मीद करते हैं हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी। जानकारी अच्छी लगी वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी दबा लीजिए ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए। धन्यवाद।